अस्सलाम वालेकुम, Haleema Sohail vlogs में आपको खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा जी, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं सुबह नाश्ते से। आजकल जो है गैस का बहुत ज़्यादा कराची में प्रॉब्लम हुआ है, मतलब इतना प्रॉब्लम है कि तीन दिन से जो है हमारी गैस बिल्कुल भी आई ही नहीं है। तो इसलिए जो है सिलेंडर यूज़ करना पड़ता है, जो कि बहुत यूज़ करना मुश्किल है क्योंकि छोटा होता है तो झुक के पकाना पड़ता है, बेलो रोटी कहीं और चूल्हा <laughs> कहीं, सिलेंडर कहीं कहाँ पड़ा हुआ है, मतलब बहुत मुश्किल जिसको कहते हैं ना लाइफ वो चल रही है। पानी वो नहीं आता। कराची में रहना वैसे अब मुश्किल हो गया है <laughs> आजकल बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। कुछ अच्छी तरह से पका ही नहीं पा रहे। आ, कुछ भी पकाने का सोचो तो यही होता है, सिलेंडर पे बड़ी मुश्किल से पकता है। तो फिर यही है कि बस मुश्किल से एक सालन बना लो और रोटियां बना लो, बस ये। खैर यहाँ पे जी मैंने लगा ली थी इस्त्री और कपड़े जो है मैंने सारे प्रेस करके रख लिए थे, जगह जगह पे रख लिए। साथ जो है मैं सामने जो है मैंने आज जो है डाइनिंग टेबल पर इस्त्री लगाई थी, क्योंकि वैसे तो मेरा टेरेस पे जो है आयरन स्टैंड पड़ा हुआ है, लेकिन ये है कि यहाँ पे सामने टीवी चला लो तो साथ थोड़ा थोड़ा सा जो है आराम से कपड़े भी इस्त्री हो जाते हैं और टीवी भी मैं थोड़ा देख लेती हूँ। खैर यहाँ पे कपड़े वगैरह इस्त्री करके मैंने जगह पे रख दिए थे। फिर मेरे पास ना कुछ पीसेस पड़े हुए थे, मेरी बहुत टाइम पहले की बेडशीट्स थी, उसमें से ना पीसेस बचे हुए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना जो मैं हूँ उसके तकिए के जो है कवर सिलाई कर लूँ। तकरीबन छः जो है कवर बन गए थे। अक्सर हम बेडशीट्स लेते हैं तो फिर साथ जो है हमें चार है ना तकियों के कवर लेने पड़ते हैं। इस तरह से अगर घर से कुछ मैचिंग हो जाए तो फिर दो ले ले और दो जो है इस तरह से मैचिंग कर ले, तो इसलिए जो है मैंने ये भी सी के रख लिए थे। खैर यहाँ पे जी मैं सिलाई करके फ़ारिग हो गई थी। तो फिर ये था कि थोड़ा सा मैंने टीवी ही देखा बैठ के। फिर मेरी जो बेटी है उसको ना आम घर में पहनने के लिए ना कुछ कपड़े चाहिए थे, तो मेरे घर के करीब ही कराची में गोल्ड मार्क है, वह बहुत करीब है, मतलब दस पंद्रह मिनट लगते हैं। यहाँ पे जी मैंने लिया ऑटो और जो है मैं वहाँ चली गई थी। मैंने कहा चलें जी इसके जो है लीनन के कुछ सूट ले आती हूँ और मैं ख़ुद ही जो है इसको सिलाई कर लूँगी। यहाँ पे जी मैं गई थी एक ही शॉप में, मैंने बस जो कपड़े लेने थे वो ही लिए और मैं जो है इधर उधर मैंने कुछ भी नहीं देखा। यहाँ से सीधी सीधी जो है मैं गई और एक ही शॉप पे जो है पठान के वो जो है लीनन बहुत अच्छी होती है और बहुत रीज़नेबल प्राइस में होते हैं, तो वहाँ से जो है मैंने इसके सूट ले लिए थे। और लीलन वैसे मेरी बेटी को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, कहती मम्मा ये कैसा मलाई मलाई जैसा कपड़ा होता है, मुझे अच्छा नहीं लगता। लेकिन यह है कि प्रिंट्स और वह कलर इनके बहुत अच्छे होते हैं, घर में पहनने के लिए जो है बहुत अच्छे हैं। ये थी जी वो शॉप, यहाँ से पहले भी मैं लेती हूँ और यहीं से जो है मैंने दोबारा उसके लिए हैं। यहाँ पे जी मैं आ गई थी इसके कपड़े लेने और मैं यहाँ पे आपको प्रिंट्स और कलर दिखाती हूँ। अच्छा एक तो होती है ना जो लीलन बहुत पतली सी होती है, बिल्कुल लटकी हुई, ये वो वाली लीलन नहीं थी।
इसका कपड़ा जो बहुत अच्छा था, थोड़ा मोटा था, ज़्यादा लटकने वाला नहीं था। अच्छा ज़्यादा जो लीलन लटकी हुई होती है वो कपड़े मुझे भी पसंद नहीं आते, पहनने मज़ा नहीं आता। जब पहनो तो शर्टें भी लटक रही होती हैं, कोने कहीं जा रहे हैं और ट्राउज़र भी लटक रहे होते हैं। लेकिन ये जो था कपड़ा थोड़ा मोटा था, थी लीलन ही, लेकिन ये जो था ज़्यादा लटकने वाला कपड़ा नहीं था। खैर कलर्स बहुत अच्छे थे और प्रिंट बहुत अच्छे थे। अब मैंने जो कपड़े लिए हैं मैं सिलाई करके आपको फुल डिज़ाइनिंग दिखाऊंगी कि मतलब इतने सिंपल से प्रिंटेड कपड़े थे, मैंने किस तरह से सिलाई करके इनको एक अच्छे से कपड़े जो है बना लूँगी सूट इसके ना। आम घर में भी पहन लेगी या जैसे अब छुट्टियों में हम लोग जाएंगे, मैं अपने ससुराल जाऊंगी, मैके जाऊंगी, फिर वहाँ पे भी पहन लेगी। खैर प्रिंट यहाँ पे हर किस्म के थे, बहुत अच्छे थे। छोटे अगर बच्चे हैं तो उनके भी यहाँ से लेके आप जितना कपड़ा लेना चाहिए आपको मिल जाएगा, सूट का, शर्ट का, ट्राउज़र का, बहुत रीज़नेबल प्राइस में। मतलब यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड से शुरू होते हैं, फोर्टीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड इस तरह जो है, जो मतलब सही है ना मीडियम जैसे जो है पहनने वाले, वो फोर्टीन हंड्रेड तक जो है बहुत अच्छे मिल जाते हैं। अच्छा यहाँ पे ना स्टिच भी हैं लीलन के, इस तरह से ट्राउज़र शर्ट इन्होंने स्टिच करके लटकाई हुई है। सिक्सटीन हंड्रेड का ये सूट है, स्टिच है जो, कुछ एम्ब्रॉयडरी वाले भी हैं, लेकिन जो है ना मुझे ऐसे लगता है कि जैसे इनकी स्टिचिंग जो होती है ना उसमें कोई सफाई नहीं होती, इसलिए जो मैं खुद सी लेती हूँ। वैसे जो है रीज़नेबल पड़ते हैं कि सिक्सटीन हंड्रेड में कपड़ा भी और सिलाई किए हुए भी, जिनको सिलाई नहीं आती वो ले सकते हैं यहाँ से। अच्छा जी खैर यहाँ मैं वहीं थी, अभी मैं बस निकल रही थी तो मुझे जो है फ़ोन आ गया था, मेरे घर पे कुछ गेस्ट आ रहे थे। फिर आते हुए जो है मैं बेकरी से समोसे, जलेबियाँ और ये भी ले आई थी। यहाँ पे जी मेरे बहुत ख़ास गेस्ट आए थे आज, मेरी बड़ी भाभी थी। अच्छा मेरी जो बड़ी भाभी है वो मेरे हस्बैंड की चचा की बेटी भी है, मतलब मेरी नंद भी है और भाभी भी है, तो ख़ानदान एक ही हो जाता है दोनों साइडों से। खैर यहाँ पे बैठे गपशप की, की बहुत मज़ा आया। तो खैर फिर ये लोग चले गए थे मेरी बड़ी नंद के यहाँ, रात का खाना इन्होंने वहाँ पे खाना था, गेस्ट चले गए थे। फिर मैंने जो है चेयर्स वगैरह सारी जो निकाली हुई थी सब चीज़ें जगह पे की, और फिर जो है मैं किचन में आ गई थी। आज जो है मुझे पकाना था, वैसे तो मैंने ये keema तो लिया था कोफ्ते बनाने के लिए, लेकिन ना वही बात है गैस का प्रॉब्लम। अच्छा ना इस पे सिलेंडर पे पकाने का प्रॉब्लम पता क्या है, दरमियान से चीज़ पक जाती है और साइडें जो है ना वहाँ से सही पकती नहीं है। अब मुसलसल कितना चम्मच चलाए, कोई चीज़ दम पे भी पकानी होती है, चावल वगैरह तो उस पर बिल्कुल भी सही नहीं बनते, रोटी भी जो है वो दरमियान में से जो है ज़्यादा सिक जाती है, साइडों से नहीं। खैर यहाँ पे जी स्टार्ट करते हैं अपनी आलू keema की रेसिपी। मैं शेयर करूँगी कि आ, सब बना लेते हैं <laughs> लेकिन हर किसी का अपना अपना तरीका होता है। यहाँ पे जी मैंने लिया था ऑयल ले लिया था हाफ़ कप, उसमें जो है दो कश्मीरी साबुत मिर्चें डाली थी और एक बड़ा जो इलायची होती है ना काले वाली वो डाल दी थी। वो थोड़ा सा गर्म किया ऑयल उसमें डाली और उसके बाद जो है मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज कट करके डाल दिए थे। प्याज़ों को अच्छी तरह ब्राउन किया, ब्राउन करने के बाद उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, उसको थोड़ा सा मैंने।
पकाया और उसके बाद जो है मैंने हाफ़ के जी इसमें कीमा ऐड कर दिया। अच्छा यहाँ पे जो है आलू भी अगर चिकन का कीमा है ना तो आपने आलू साथ ही जो है डाल देने अगर बीफ या मटन है तो उसमें पहले आपने हाफ़ कीमे को कुक कर लेना है। मेरा चिकन का था इसलिए मैंने साथ ही डाल लिए थे। अच्छा यहाँ पे हम कीमे और आलू को इतना भुनेंगे कि जो कीमा जो है बिल्कुल वाइट हो जाए, उसका जो पिंक पिंक कलर होता है वो ख़त्म हो जाए। अच्छी तरह भूनने के बाद यहाँ पे मैंने इसमें तीन टमाटरों का पेस्ट डाल दिया था। आप वैसे टमाटर भी डाल सकते हैं, मेरे पास पेस्ट था इसलिए मैंने जो है टमाटरों का पेस्ट डाला था। और हाफ़ कप मैंने दही डाला था, तीन से चार हरी मिर्चें डाली थी, वन टीस्पून जो है मैंने लाल मिर्च पिसी हुई डाली थी, वन टीस्पून लाल मिर्च कुटी हुई डाली थी, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, वन टीस्पून भर के मैंने नमक की डाली थी, वन टीस्पून भर के सूखा धनिया और ज़ीरा डाला था, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया था, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें चाट मसाला ऐड किया था। सब कुछ डाल के मैंने इसको कवर करके रख दिया था पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद जो है सब कुछ गलवल गया था अच्छी तरह। फिर मैंने इसको पाँच से आठ मिनट तक अच्छी तरह से भून लिया था। कीमा बनाना बहुत आसान है, बहुत टेस्टी सा बन जाता है जिस भी तरीके से बना लें। और फिर जी कीमे को अच्छी तरह मैंने भूना। अच्छा यहाँ पे देखिए सिलेंडर इतना छोटा है कि झुक के पकाना पड़ता है, उससे फिर जो है कमर जो है ना बहुत दर्द करती है। <laughs> आज खैर मैंने वैसे रोटियाँ नहीं घर पे बनाई थी, मैंने अपने हस्बैंड को कहा था कि रोटियाँ जो है ना आप बाहर से ले आइएगा। वैसे हमारे घर में जो है रोटी बाहर की बहुत कम आती है, क्योंकि ना मुझे अच्छी लगती है ना मेरे हस्बैंड को, और मेरे बच्चे भी कोई बड़े शौक़ से बाहर की रोटी नहीं खाते, तो इसलिए ज़्यादातर घर पे ही पकती है। आज जो है मैंने कहा नहीं आज ले आना, आज बस मूड हो रहा था, <laughs> असल में मूड ना पकाने का हो रहा था इसलिए। तो खैर रोटियां बाहर से आ गई थी। यहाँ पे कीमा मेरा बन के रेडी हो चुका था। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। है तो बहुत छोटा सा सिंपल सा, कुछ ख़ास इसमें नहीं है, लेकिन चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इंशाअल्लाह फिर आऊँगी एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।